So hi friends, good afternoon. आज हम लोग economics का बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो कवर करने वाले हैं, जहां पे हम बहुत इजी तरीके से सारे इकोनॉमिक टर्म्स समझेंगे, ठीक है, उनकी डेफिनेशंस, उनका मतलब, डिफरेंसेस जो भी हैं वो समझेंगे, ताकि कॉन्सेप्ट कॉन्क्रीट तरीके से दिमाग में बैठ जाए। टर्म्स कौन से? GDP, GNP, national income, GDP deflator, depreciation and many more terms are there, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। मेरा नाम है भानु। आइए पहला टर्म देखते हैं। First term, the most important term is GDP. तो पहले फुल फॉर्म देख लें। The full form is gross domestic product. अब डेफिनेशन ध्यान से देखिएगा। डेफिनेशन ये है, what is GDP? It measures the aggregate production of final goods and services taking place within the domestic economy during a year. Now the keywords are, ये कंट्री का एग्रीगेट प्रोडक्शन मेजर करता है, किस चीज का? गुड्स का भी और सर्विसेज का भी। और कौन से गुड्स? फाइनल गुड्स का। मतलब यहां पे इंटरमीडिएट वालों के काउंटिंग आप नहीं करते, ठीक। And this is within the domestic economy. अब पहले आप फाइनल गुड का मतलब एक डिटेलिंग थोड़ी समझ लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट। सिंपल एग्जांपल देखिए, मान लीजिए कॉटन खेतों में पैदा हो रही है, कॉटन एग्रीकल्चर में, उसके बाद उससे यार्न्स बनते हैं, यार्न्स फिर जाके पूरा टेक्सटाइल या मतलब पूरा एक जो बल्क में कपड़ा बनता है वो बन जाता है। टेक्सटाइल के बाद वो फाइनल फैक्ट्रीज में जाके मान लीजिए जैसे टी शर्ट की बात कर लेते हैं, टी शर्ट बन जाता है और आप दुकान से टी शर्ट खरीद के ले आते हैं। अब ध्यान दीजिएगा, यहां पर कॉटन की कीमत आपने ऐड करी, मतलब बेसिकली आपको समझा रहा हूं कि आप इंटरमीडिएट की एडिशन मत करिएगा, या फिर आप क्या करिएगा वो बता रहा हूं आपको, आप हर स्टेज का वैल्यू एडिशन को काउंट कर लीजिए। This is the way to count the GDP कि हर स्टेज में कुछ वैल्यू ऐड हो रहा है। फॉर एग्जाम्पल, यार्न, यार्न से बना टेक्सटाइल, इस एग्जाम्पल से हर स्टेज पर लगेगा, पर एग्जाम्पल टेक्सटाइल समझाता हूं मैं आपको। मान लीजिए टेक्सटाइल बनाने वाले ने टी शर्ट बनाने वाली फैक्ट्री को कपड़ा बेच दिया, ठीक है। अब टी शर्ट बनाने वाले ने मान लीजिए थाउजेंड रुपीज की टी शर्ट बना ली है, पर टू हंड्रेड रुपीज का टेक्सटाइल उन्होंने खरीदा था। अब ध्यान दीजिएगा, टी शर्ट वाली स्टेज पे वैल्यू एडिशन सिर्फ एट हंड्रेड का हुआ है, क्योंकि टी शर्ट वाली फैक्ट्री को टेक्सटाइल टू हंड्रेड का मिला था और टी शर्ट उन्होंने थाउजेंड की बना दी, बट डिफरेंस कितना है? Eight hundred. सो इस स्टेज पे वैल्यू एडिशन सिर्फ एट हंड्रेड का हुआ है, ठीक है। उसी तरह से कॉटन के फार्मर ने यार्न वाले को कॉटन बेचा होगा, फिर यार्न वाले ने मान लो कॉटन दस रुपए का आया, यार्न सौ रुपए का बन गया, वैल्यू एडिशन सिर्फ नाइंटी रुपीज का है। तो हर स्टेज ऑफ प्रोडक्शन में जितना भी वैल्यू एडिशन हो रहा है सिर्फ उतने को ही ऐड करिएगा GDP निकालने के लिए। इससे क्या बच जाते हैं आप, किस चीज से बच जाते हैं? डबल काउंटिंग से बच जाते हैं, वरना आप उसी चीज को दो बार काउंट कर लोगे। इसीलिए हम कहते हैं कि हमें सिर्फ क्या ऐड करना है? Final goods, not the intermediate ones. और अगर हम वैल्यू ऐड तरीके से बढ़ेंगे तो डबल काउंटिंग से डेफिनेटली बच जाएंगे। आगे बात समझ में। दूसरी बात, यहां पे डोमेस्टिक इकोनॉमी की बात करी गई है, मतलब कि GDP is a geographical कॉन्सेप्ट या प्रिंसिपल। इसका मतलब अगर मैं इंडिया की बात कर रहा हूं तो इंडिया की जो ज्योग्राफिकल बाउंड्रीज हैं उसमें जितना भी प्रोडक्शन हो रहा है, जितने भी गुड्स एंड सर्विसेज फाइनल वाले हैं, उनसे उस एरिया का GDP बनता है, ठीक। So it is not based on nationality, it is based on geographical boundary. इसका मतलब यह है अगर इंडिया में कोई ऑस्ट्रेलिया का सिटीजन है और वो कुछ इनकम अर्न कर रहा है या वो कुछ प्रोडक्शन कर रहा है तो वो भी इंडिया के GDP में गिना जाएगा, ठीक। और अगर कोई इंडियन ऑस्ट्रेलिया चला गया और वहां पे कंट्रीब्यूट कर रहा है तो उसकी काउंटिंग इंडिया के GDP में नहीं होगी। तो जो इंडिया की बाउंड्री में कंट्रीब्यूशन दे रहा है वही GDP में गिना जाएगा। So it is a geographical principle. इसमें किसी भी नेशनैलिटी के फैक्टर्स काम कर सकते हैं। फैक्टर का मतलब पता है ना आपको, लास्ट वीडियो में कवर किया था मैंने, जो फर्स्ट वीडियो था इकोनॉमी का, जो आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगा, ठीक है। फैक्टर क्या होते हैं? जो प्रोडक्शन में कंट्रीब्यूट करते हैं उनको बदले में क्या मिलता है? Salaries, profit, interest and so on, ठीक है। और रेंट मिलता है उन लोगों को। तो बेसिकली प्रोडक्शन में चार तरह के बताए थे मैंने आपको फैक्टर्स, ठीक है, उन्हीं की बात कर रहा हूं। तो it is a geographical principle. Is this clear? चलिए अब इसीलिए आपको लास्ट पॉइंट समझना पड़ेगा जो यहां पे लिखा हुआ है, दैट होल ऑफ इट, मतलब पूरा GDP may not accrue to the citizens of the country, क्योंकि एक देश में जब GDP बनता है कई लोग बाहर से आके यहां पे काम कर रहे हैं और कई लोग यहां के लोग बाहर हैं, ठीक है, वो GDP में नहीं आता। सो GDP is derived और driven by geographical boundaries, nationality का फर्क नहीं पड़ता। तो अगर मैं, अ, ब्राजील में काम कर रहा हूं, चिली में काम कर रहा हूं, अर्जेंटीना, किसी और देश में काम कर रहा हूं, तो मेरा वर्क उस शहर में, उस कंट्री में काउंट होगा, इंडिया में काउंट नहीं होगा GDP में, ठीक है। चलिए अब आगे चलते हैं। पर अगर मेरा नेशनैलिटी वाला कॉन्सेप्ट निकालने का मन हो कि मतलब अगर जो इंडियन बाहर काम कर रहे हैं, कोई अर्जेंटीना में काम कर रहा है, उसके क्योंकि वो है तो इंडियन, उसके कंट्रीब्यूशन को मुझे इंडिया में इंक्लूड करना है तो एक फैक्टर तो होना चाहिए, वो आराम से हो सकता है। तो जब उसके लिए आप डिडक्शन कर लेते हैं तो नया टर्म पता है क्या बनता है, उसको बोलते हैं GNP. पर एक बात ध्यान रखिए, एक इंपॉर्टेंट चीज जो है GNP में, फुल फॉर्म देख लो पहले, ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट। तो पहले GDP होता है, उससे निकलता है GNP. पर सिर्फ वो इंडियंस जो बाहर काम कर रहे हैं उनके कंट्रीब्यूशन को ऐड करने से GNP नहीं आएगा। भाई आपको दोनों तरफ से फेयर और बैलेंस रखना पड़ेगा ना। GNP निकालते वक्त जो बाहर के लोग हैं जो इंडिया में काम कर रहे हैं उनके कंट्रीब्यूशन को माइनस भी तो करना पड़ेगा। अगर आप अपने देश वालों के ऐड कर रहे हैं जो बाहर काम कर रहे हैं, तो जो बाहर के लोग यहां काम कर रहे हैं उनका माइनस भी तो करना पड़ेगा, तभी तो GNP बनेगा, ठीक है। तो फुल फॉर्म है ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट। अब GNP क्या होता है? आपको GDP में net factor income from abroad को ऐड करना पड़ता है। नेट मतलब जो इंडियंस बाहर काम कर रहे हैं उनकी इनकम या कंट्रीब्यूशन को ऐड कर लूँगा, और जो फॉरेनर्स इंडिया में काम कर रहे हैं उनको माइनस कर लूँगा, तो नेट डिफरेंस अपने आप आ जाएगा। इस डिफरेंस को GDP में ऐड करेंगे तो GNP बन जाएगा। ये देख लो पूरा फुल जो लिखा है मैंने। So what is GNP? GDP में क्या ऐड करना है? ऐड, ये देखो प्लस का साइन है यहाँ पे, factor income earned by the domestic factors of production. ठीक है, फैक्टर्स मतलब वो इंसान जो कंट्रीब्यूट करते हैं प्रोडक्शन करने के लिए, जैसे एंटरप्रेन्योर्स, लेबर्स, या फिर जो कैपिटल देते हैं, जो लैंड देते हैं, जिनको रेंट मिलता है, इंटरेस्ट मिलता है, इनकम मिलती है, प्रॉफिट मिलता है। मैंने चार फैक्टर्स की बात करी थी आपसे, ठीक है, रेंट, इंटरेस्ट, इनकम और क्या था, प्रॉफिट, जो एंटरप्रेन्योर्स होते हैं, ठीक है। तो उन्हीं की बात हो रही है, इंडिविजुअली नहीं मिला के बात कर रहे हैं, ठीक। So factor income earned by the domestic factors मतलब हमारे Indians, it can be apply to any country, हम इंडिया की बात कर रहे हैं, employed in the rest of the world, तो जो हमारे नेशनैलिटी के लोग बाहर काम कर रहे हैं उनकी इनकम हमने ऐड कर ली जो बाहर काम कर रहे हैं, माइनस उन लोग की फैक्टर इनकम, किन की फैक्टर, वो फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन जो बाकी दुनिया के हैं पर हमारी कंट्री में एम्प्लॉयड है, उनको माइनस भी करना पड़ेगा, तो बनेगा हमारा net factor income from abroad, net factor income from abroad. इस चीज को GDP में ऐड करने पर GNP मिल जाता है। अब देखा आपने GNP क्या है? GNP is a nationality concept, it is not geographical concept. तो जो भी बाहर के लोग थे जो यहाँ काम कर रहे थे और यहाँ के जो बाहर, उनका एडजस्टमेंट करके हम GDP से GNP पे आ गए। अब खेल ज्योग्राफिकल बाउंड्रीज का नहीं रहा, अब किसका हो गया, नेशनैलिटी का। अब ये इंडियन से कंट्रीब्यूशन या उनकी इनकम रहेगी। तो फर्क समझ गए, GDP ज्योग्राफी से गवर्न होता है, बाउंड्रीज से, और GNP नेशनैलिटी से। और क्या चेंज करना पड़ता है net factor income from abroad, वो मैंने बता दिया आपको। फैक्टर मतलब हम सब लोग जो काम करके इनकम कमाते हैं उनको फैक्टर बोला जाता है। डिटेल आपको चाहिए तो आप पिछले वीडियो पार्ट वन को देख सकते हैं। समझ गए? चलिए अब आगे चलते हैं। GNP की बात कर ली। अब एक टर्म होता है डेप्रिसिएशन, जिसके बारे में हम पहले बात कर चुके, थोड़ा और देख लीजिए। आप जानते हैं जो कैपिटल होता है ना हमारा, मशीन्स हो गई, टूल्स हो गए, इंप्लीमेंट हो गए, वो उनमें वियर एंड टीयर भी आता है, तो उसके लिए भी आपको मतलब कुछ हिस्सा कंट्रीब्यूट करना पड़ता है। मतलब a part of the capital gets consumed during the wear and tear. तो आपने जितना भी कैपिटल एक्सपेंडिचर किया है वो सारा नए कैपिटल के लिए नहीं होता, कुछ पुराने के वियर एंड टीयर को सही करने के लिए भी होता है, ठीक है। इस कारण से उसका भी कंपनसेशन देना पड़ता है, जो क्या कहलाता है, depreciation. This wear and tear is called depreciation. मतलब वो एक्सपेंडिचर जो आपने कैपिटल में, जो कैपिटल चीजें जो होती है उसमें जो वियर एंड टीयर है उसको सही करने के लिए जो लगता है, एनुअल लगता है, ठीक है। क्लियर होगी बात? चलिए उसकी डिटेल नहीं, इतना काफी रहेगा। अब देखो GNP में कुछ खर्चा वियर एंड टीयर मतलब डिप्रिसिएशन के लिए भी हो रहा है, इसलिए ग्रॉस बोल रहे हैं। अगर डिप्रिसिएशन वाला खर्चा हटा दिया तो हमको नेट फिगर मिलेगा, तो चलो माइनस कर देते हैं।
इससे बनेगा हमारा next term which is NNP. धीरे धीरे हमें और एडवांस टर्म्स मिलते जा रहे हैं। तो पहले जी, अब पहले NNP क्या देख लीजिए, नेशनल प्रोडक्ट पर कौन सा वाला, नेट नेशनल प्रोडक्ट। ठीक है, आपने वर्ड का अंतर देखा था, GDP में वर्ड आया था डोमेस्टिक क्योंकि ये बाउंड्री से गवर्न होता है। NNP में वर्ड, GNP में वर्ड आया नेशनल क्योंकि नेशनलिटी से गवर्न होता है। और नेट मतलब आपको GNP मतलब ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट में से डेप्रिसिएशन माइनस करना पड़ेगा क्योंकि वो तो वियर एंड टीयर में चला गया। उसके बाद जो बचता है वो कहलाता है नेट नेशनल प्रोडक्ट। तो GNP मतलब ग्रॉस फिगर में से डेप्रिसिएशन हटा लीजिए वियर एंड टीयर का, तो मिलेगा आपको नेट नेशनल प्रोडक्ट। समझ गए तीन टर्म्स। अब थोड़ा आगे चलते हैं। एक प्रॉब्लम है फ्रेंड्स, प्रॉब्लम ये है, ये देखिएगा, all these variables are calculated at market price, ठीक है, और हम ये अजम्पशन ले रहे हैं यहां पे कि, अ, तो जैसे कि हमको NNP मिला था अभी, NNP क्या था ये देख लीजिए आप, नेट नेशनल प्रोडक्ट, ये किस पे मिला था हमको, मार्केट प्राइस पे, ठीक है। अब एक प्रॉब्लम है मार्केट प्राइस में, देखो हम NNP, ये जो NNP मिला इसका एक्चुअल मतलब पता है क्या हुआ, this is the NNP at market price. भाई आप जब सबकी कीमत जोड़ोगे तो मार्केट प्राइस वाली कीमत जोड़ी आपने, पर एक प्रॉब्लम है, मार्केट में मान लो मैं मैगी खरीदने चला गया, मैगी में एक तो पूरा कॉस्टिंग वगैरह जुड़ी होगी, पर टैक्स भी तो होगा, क्या जीएसटी नहीं लगता? लगता है ना जीएसटी। तो बेसिकली हम जब मार्केट प्राइस से चीजों को जोड़ते हैं NNP निकालने के लिए मार्केट प्राइस पे, उसमें हम टैक्स भी तो जोड़ रहे हैं, पर टैक्स क्या सही में हमको मिलने वाला है? अगर मैं मैगी की फैक्ट्री में काम करता हूं और जितनी इनकम हो रही है मैगी की फैक्ट्री की, उसमें कुछ हिस्सा मुझे मिलेगा। जो टैक्स कस्टमर मैगी खरीदने पर दे रहा है वो कंपनी के पास नहीं जा रहा, वो तो गवर्नमेंट के पास जा रहा है। तो जितने भी फैक्टर्स मैगी की फैक्ट्री में काम कर रहे हैं उनको वो टैक्स नहीं मिलेगा, वो किससे मिलेगा? सरकार को। इसीलिए जब हम NNP को मार्केट प्राइस पे कैलकुलेट करते हैं तो पता है प्रॉब्लम क्या होती है, हम इसमें इनडायरेक्ट टैक्स भी गिन रहे हैं। अच्छा, इनडायरेक्ट वाला मैं अपना इनकम टैक्स या डायरेक्ट टैक्स तो अलग दूंगा, सीधे सरकार को दूंगा, पर प्रोडक्ट खरीदते वक्त मैं इनडायरेक्ट टैक्स देता हूं, ठीक है। अब इनडायरेक्ट टैक्स को मैंने गिन तो लिया NNP में, पर वो मुझे मिल तो रहा नहीं है फैक्टर्स को, क्योंकि टैक्स तो सरकार के पास जा रहा है, इसलिए मुझे हटाना पड़ेगा, ठीक है। तो देखिएगा, मार्केट प्राइस जिससे आपने NNP निकाला अभी मार्केट प्राइस पे, उसमें इनडायरेक्ट टैक्स ऐड किया आपने, वो मिला हुआ है उसमें, इट इज इंक्लूडेड, ठीक। इनडायरेक्ट टैक्सेस क्या होता है, वो गुड्स या सर्विसेज पे इंपोज, जैसे जीएसटी हो गया, उसे इंपोज करते हैं और कीमत बढ़ जाती है, पर जो बढ़ी हुई कीमत है वो ऑर्गेनाइजेशन को नहीं मिल रही, वो सरकार को मिल रही है, वो आपके फैक्टर्स को नहीं मिल रही, गवर्नमेंट को मिल रही है, ठीक है। Indirect tax collection goes to the government, not to the factors of production, ठीक है। इस कारण से प्रॉब्लम पता है क्या आती है, हमें तो NNP किसके लिए निकालना है कि फैक्टर्स को क्या मिलने वाला है आखिरकार कंट्री में प्रोडक्शन करने पर। तो अगर मुझे NNP निकालना है which actually goes to the factor of production, तो उसे क्या बोलते हैं? NNP एट फैक्टर कॉस्ट। तो अभी मुझे मिला NNP मतलब नेट नेशनल प्रोडक्ट किस पे? मार्केट प्राइस पे। पर अगर आपको एक्चुअली में निकालना है कि NNP वो कौन सा होगा जो फैक्टर्स में बटेगा, उनके पास होगा, तो आपको फैक्टर कॉस्ट पे निकालना पड़ेगा। इसको बोलते हैं मार्केट प्राइस से फैक्टर कॉस्ट तक जाना, ठीक है। और फैक्टर का मतलब आप लोग जानते हैं क्या होता है, चार तरह के मैंने बता दिए थे आपको, ठीक है। तो मार्केट प्राइस से फैक्टर कॉस्ट तक जाना। अब जब हम फैक्टर कॉस्ट पे चले जाएँगे तो वो क्या कहलाएगा? NNP एट फैक्टर कॉस्ट। अभी क्या निकाला था आपने, जो GNP से डिप्रिसिएशन माइनस करके ये निकला था NNP एट मार्केट प्राइस। अब जो आएगा उसे बोलेंगे NNP ही बोलेंगे, पर मार्केट प्राइस नहीं, फैक्टर कॉस्ट, जो फैक्टर्स में असली में बंटने वाला है टैक्सेस हटा के। अब देखिए इंपॉर्टेंट बात, अब हम निकालने वाले हैं NNP एट फैक्टर कॉस्ट, ठीक है। For getting NNP at factor cost from NNP at market price, हमें NNP मार्केट प्राइस का तो मिल ही चुका है, हमें फैक्टर कॉस्ट का निकालना है। तो हमें दो तरह के एडजस्टमेंट करने पड़ेंगे। पहला एडजस्टमेंट, उस कॉस्ट में इनडायरेक्ट टैक्सेस एडेड हैं पर वो फैक्टर के पास नहीं, सरकार के पास जा रहे हैं, इसलिए उन इनडायरेक्ट टैक्सेस को आपको माइनस करना पड़ेगा। पर एक चीज और, टैक्स तो सरकार के पास चला गया, पर सरकार आपकी हेल्प भी तो करती है। कैसे हेल्प करती है? सब्सिडी देके। अब अगर मैंने कोई वेयर हाउस बना दिया, उसमें गवर्नमेंट ने 40% सब्सिडी मान लो एग्जांपल में दे दी, तो मेरी कीमत तो कम लगी, पर इसका मतलब वेयर हाउस की वर्थ भी कम है क्या? नहीं, वो तो टोटल ही है ना, सब्सिडी तो आपको एडिशनल मिल रही है ना। तो आपको जितनी कॉस्ट लगी आपकी उसमें सब्सिडी ऐड करना पड़ेगा, समझे? अगर टैक्सेशन जो सरकार आपसे ले रही है वो अगर आप माइनस कर रहे हो, तो जो सरकार आपको एक्स्ट्रा दे रही है सब्सिडी वो ऐड भी तो करना पड़ेगा, क्योंकि अल्टीमेटली वेयर हाउस की प्राइस अगर 100 रुपए, मेरी जेब से 60 रुपीज गए, 40 रुपए सब्सिडी मिली आपको, पर वेयर हाउस की एक्चुअल वर्थ जो देश को कंट्रीब्यूट कर रही है वो तो 100 ही है ना, तो सब्सिडी हटा थोड़ी नहीं लोगे आप। काउंटिंग या अकाउंटिंग करते हो तो उसको ऐड तो करना पड़ेगा ना, इसलिए हमें गवर्नमेंट सब्सिडीज अगर मिली है ऐड करना पड़ेगा। और सरकार बहुत तरह की सब्सिडी देती है, जैसे कि पेट्रोलियम पे तो अब नहीं है, पर जैसे कि आप मान लीजिए केरोसिन पर होती है, उसके बाद फूड ग्रेन्स पर सब्सिडी मिलती है, सस्ते में फूड ग्रेन्स कई जगह मिलते हैं, वो सब चीजें, ठीक है। अब अगर मुझे फूड ग्रेन सस्ते में मिल रहा है, चावल मिल रहा है मुझे 5 रुपए पर केजी, पर जो उसकी एक्चुअल कॉस्ट है वही तो मेन चीज है जो गिनी जानी चाहिए। तो जो गैप सरकार सब्सिडी के फॉर्म में दे रही है उसको ऐड करना जरूरी है, तभी आपको एक्चुअल फिगर मिलेगा, वरना कम मिलेगा। तो समझे, टैक्सेस माइनस करो इनडायरेक्ट वाले और सब्सिडी को ऐड करना पड़ेगा, तब जाके आप मार्केट प्राइस से फैक्टर कॉस्ट तक पहुँच पाएँगे। बस दो एडजस्टमेंट करने पड़ते हैं, दैट्स ऑल। तो वो हम करके अब फाइनल फॉर्मूले पे आते हैं। देखिए ध्यान से, अब हमें क्या मिलने वाला है, एनएनपी एट फैक्टर कॉस्ट। अब देखिए मैंने थोड़ा फॉन्ट छोटा इसलिए किया है बिकॉज मैं चाहता था इक्वेशन एक ही लाइन पे आ जाए। सो एनएनपी एट फैक्टर कॉस्ट क्या होता है, ये जो what is NNP, net national product, जो GNP का डिप्रिसिएशन हटाने के बाद मिलता है। सो, आपको एनएनपी एट मार्केट प्राइस में इनडायरेक्ट टैक्स माइनस करना है और सब्सिडी को ऐड करना है। ये दो चेंजेस आपने कर दिए, एक को माइनस एक को प्लस, तो आपको ये मिल जाएगा। अब थोड़ा हम रीअरेंज कर रहे हैं, मैं माइनस कॉमन ले रहा हूँ और ब्रैकेट में दोनों चीजें आ जाएँगी, तो क्या हो जाएगा, इनडायरेक्ट टैक्स प्लस में आ गया और सब्सिडी माइनस में आ जाएगी। तो ब्रैकेट खोलने पर देखा आपने, इनडायरेक्ट टैक्स माइनस में ही रहेगा और सब्सिडी प्लस में, क्योंकि मैंने माइनस बाहर कॉमन लिया है इसलिए सब्सिडी माइनस में दिख रही है आपको, क्योंकि मैंने कॉमन लिया और ब्रैकेट बना दिया। समझ गए? अब ये जो ब्रैकेट बना है ना, इसको हम एक नया नाम दे देते हैं। इस चीज को हम मिला के क्या बोल देते हैं, नेट इनडायरेक्ट टैक्स। और इस पूरी कहानी को हम एनएनपी एट मार्केट प्राइस से माइनस कर देंगे तो हमें क्या मिल जाएगा, एनएनपी एट फैक्टर कॉस्ट। ठीक है, जहाँ पे जो लिखा है नेट इनडायरेक्ट टैक्स, ये एक्चुअली में क्या है, इनडायरेक्ट टैक्स माइनस सब्सिडी। ठीक है, तो जो आपका एनएनपी होता है फैक्टर कॉस्ट का, वो कैसे मिलता है आपको, इधर देख लीजिए, मैं नीचे लिख देता हूँ। आपकी जो एनएनपी मार्केट प्राइस का है उसमें बस एक चीज माइनस कर दो, कौन सी चीज, नेट इनडायरेक्ट टैक्स। और नेट इनडायरेक्ट टैक्स क्या होता है, नेट इनडायरेक्ट टैक्स होता है इनडायरेक्ट टैक्स माइनस सब्सिडी। तो आपने दो एडजस्टमेंट कर दिए, आपका काम बन गया। इनडायरेक्ट टैक्स माइनस कर दिए, सब्सिडी ऐड कर दी, आप मार्केट प्राइस से फैक्टर कॉस्ट पे चले गए। सिंपल सा काम, और कुछ नहीं सोचना आपको। ठीक है, चलिए अब लास्ट चीज, एक टर्म सुना होगा आपने, नेशनल इनकम। हम तब से पूरे देश के बारे में कैलकुलेशन कर रहे हैं, कभी GDP कभी GNP. अभी तक हम कहाँ पहुँच चुके हैं, रिपीट कर दूँ मैं यहाँ पे, देख लो, ऊपर यहाँ लिख देता हूँ यार, हम्म, ये पहले GDP थे, GDP पे, ठीक है, फिर कहाँ पे आए, GNP पे, फिर एनएनपी पे। पहले किसके लिए, मार्केट प्राइस के लिए, और अब किस पे आ गए, एनएनपी एट फैक्टर कॉस्ट। ठीक है, अब नेशनल इनकम जो होता है वो क्या होता है, इनमें से चारों नेशनल फिगर्स ही हैं, पर इनमें से नेशनल इनकम किसे बोलते हैं, इसे बोलते हैं नेशनल इनकम। ये देखिए नेशनल इनकम, जो नेट नेशनल प्रोडक्ट होता है एनएनपी फैक्टर कॉस्ट वाला, मार्केट प्राइस वाला नहीं, फैक्टर कॉस्ट वाला, उसी को economics के टर्म में नेशनल इनकम बोला जाता है। So national income is the net National product at factor cost, not the market price. ठीक है, तो इसलिए नेशनल इनकम को आप कैसे लिख सकते हैं? You can write national income as NNP at market price minus net indirect tax. और नेट इनडायरेक्ट टैक्स क्या होता है, अभी पढ़ा था आपने, इनडायरेक्ट टैक्सेस माइनस, ये इनडायरेक्ट टैक्सेस की बात कर रहा हूं मैं, इनडायरेक्ट टैक्सेस माइनस सब्सिडीज, जो पिछले में हमने देखा था। तो ये जो कहानी लिखी है आपकी, ये वाली, मैं इसको पूरा हटाता हूं, बिल्कुल थोड़ा ज्यादा चीजें हो गई यहाँ पे, ये देख लो, ये जो डेफिनेशन लिखी है ना मैंने यहां पे, इस वाली को, इसको आप बोलोगे एनएनपी एट फैक्टर कॉस्ट, और इसी को आप नेशनल इनकम भी बोल सकते हो, नेशनल इनकम जो मैंने यहां पे लिखा। होगी बात क्लियर? चलिए, मेन टर्म्स यही सारे हैं, बट दो तीन टर्म्स और है बहुत इंपॉर्टेंट, वो और देख लो, फिर कहानी खत्म। क्लैरिटी आ रही है ना आपको कैसे मूव करें हम लोग? आइए, अब GDP is a very important parameter, और हम GDP से ही काफी बातें करते हैं यहां पे। फ्रेंड्स एक मिनट और लूंगा मैं आपका, फिर आगे चलता हूं। आगे के टर्म्स बहुत सिंपल है। देखिए, फाइनल गुड्स या सर्विस जो कंट्री में बनी थी, जो हमने वैल्यू ऐड चीज से निकाली थी, उसे GDP बोला, ठीक है। उसके बाद जो बाहर के लोग यहां काम कर रहे हैं उनको माइनस किया, और यहां के लोग जो बाहर काम कर रहे हैं उसको ऐड किया, तो हमको क्या मिल गया? GNP, gross national product. Depreciation minus किया आपने तो आपको एनएनपी मिल गया, पर किसमें मिला? मार्केट प्राइस में। आपने दो एडजस्टमेंट करे, इनडायरेक्ट टैक्स माइनस किया और फैक्टर, और आपने सब्सिडी को ऐड किया, तो क्या मिल गया आपको? एनएनपी एट फैक्टर कॉस्ट। और इसी को हम लोग नेशनल इनकम बोलते हैं। बस ये साइकिल पूरी हो गई, आपको इतना ही याद करना है आपको, अब कभी इसमें डाउट नहीं होगा आपको। चलो आगे चलते हैं। अब GDP की कहानी को थोड़ा, क्योंकि हम GDP के टर्म में चीजें निकालते हैं यहाँ पे, अब उसमें थोड़ा ध्यान रखना पड़ेगा कि अभी GDP दो तरह का होता है, नॉमिनल GDP और रियल GDP. अब इसमें फर्क क्या, ध्यान दीजिएगा। अभी तक हम एक अजम्पशन लेके चल रहे हैं, एक अजम्पशन इनहेरेंटली हम लेके ही चल रहे हैं, क्या कि जो गुड्स की प्राइसेस हैं, गुड्स एंड सर्विसेज की प्राइसेस वो चेंज नहीं होती, यह हम मान के चल रहे हैं। भाई हम इस साल की बात कर रहे हैं, तो इस साल हमने क्या किया, जितने भी गुड्स एंड सर्विसेज उसकी फाइनल वाली वैल्यू ऐड कर दी, वैल्यू ऐड वाले तरीके से। पर प्रॉब्लम यह है, ये वैल्यू बदल भी तो सकती है, तो हम ये कैसे मान सकते हैं कि प्राइसेस कांस्टेंट रहती है, they can change, ठीक है। इसलिए यहां पे दो तरह के GDP आते हैं, नॉमिनल और रियल। डेफिनेशन देखिए, what is nominal GDP? It is the value of GDP at the current prevailing price. मतलब इस साल प्रोडक्ट और सर्विस की जो भी इस वक्त प्राइस है ना, उससे जो GDP निकलेगा उसे नॉमिनल वाला बोलते हैं। पर रियल GDP क्या होता है? Goods and services which are evaluated at some constant set of prices. अब एक प्रॉब्लम समझिए, बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट बता रहा हूं मैं आपको, ध्यान से सुनिएगा। फ्रेंड्स एक बात बताइए मुझे, एक बात हम मान के चलते हैं कि हमारी इकोनॉमी में सिर्फ समोसे बनते हैं, मैगी समोसे, चलो हम समोसे की, मैगी की बहुत बात कर ली। हमारे देश में सिर्फ 10 समोसे बनते हैं, इस साल बने, ठीक है। एक समोसे की प्राइस में 20 रुपए मान लेता हूं, ठीक है। तो 10 समोसे 20 रुपए का एक समोसा है, तो हमारी GDP कितनी हो गई? 200 रुपए, 10 इंटू ट्वेंटी। अब अगले साल भाई आप जानते हैं कॉन्सेप्ट ऑफ इन्फ्लेशन, हर साल कीमतें बढ़ती हैं, ठीक है। अगले साल एक समोसा 25 रुपए का हो गया, पर अगले साल समोसे हमारी इकोनॉमी ने 10 ही बनाए, तो नेक्स्ट ईयर समोसों का नंबर 10 है, पर एक समोसे की प्राइस कितना हो गई? 25 rupees. What is 10 into 25? 250। तो इस साल का GDP 200 आ रहा है, अगले साल का GDP 250 आ रहा है, पर रियल में क्या हमारे देश में प्रोडक्शन बढ़ा है क्या? कुछ नहीं बढ़ा। आज भी 10 समोसे थे और कल भी 10 समोसे हैं, तो टेक्निकली इंक्रीज तो कुछ भी नहीं हुआ, बस प्राइस बढ़ी है, पर प्रोडक्शन तो एक्चुअली सेम ही था ना, समोसा तो बिल्कुल सेम ही था आपका, ठीक है। पर हमें देखने में क्या समझ में आएगा कि भाई इस साल GDP 200 था, अगले साल 250 हो गया, मतलब इंक्रीज हुआ। सच में इंक्रीज हुआ है क्या? कुछ इंक्रीज नहीं हुआ। हमें जो भी GDP में फर्क दिख रहा है वो क्यों दिख रहा है? Because of price change, not because of actual production change. Production तो सेम था, अब कीमत बढ़ गई इसलिए आपको ऐसा लग रहा है। इसी कारण से हमें ध्यान रखना पड़ता है कि प्राइस चेंज के कारण जो असर आ रहा है उसको हम डेवलपमेंट ना मान ले। क्या आपकी इकोनॉमी ने डेवलपमेंट किया क्या? नहीं किया। वो आज इस साल भी 10 समोसे बना रही है, अगले साल भी 10 ही बना रही है। तो ये फर्क क्यों दिख रहा है 200 और 250 का? प्राइस चेंज हुआ है, डेवलपमेंट नहीं हुआ यहां पे, समझ गए? इसीलिए ये 200 और 250 क्या है? These are nominal GDPs. उस साल की प्राइस पे निकाल लिया, but they may not show the GDP, actual GDP growth. उससे आपको एक्चुअल ग्रोथ का अंदाजा नहीं होगा, ये सिर्फ कीमत का फर्क है, समझ गए? वही बात क्लियर। इसलिए हमें बेस्ट रास्ता पता है क्या होगा, हम हर साल प्राइस को चेंज ना माने, हम किसी एक साल की प्राइस को बेस मान लेते हैं, उसी प्राइस पे हर साल के प्रोडक्शन पे टोटल निकालेंगे, तो प्राइस चेंज का असर अपने आप खत्म हो जाएगा। इसीलिए हम किसकी बात करते हैं? Concept of base year. इस बेस ईयर की प्राइस लेके हम हर साल का प्रोडक्शन निकालेंगे, इसलिए प्राइस चेंज का असर हम लोग हटा देंगे और तब हमको मिलेगा रियल GDP. समझ के बाद? That is why it is very very important to keep a base year, वरना कीमत बढ़ने की वजह से GDP आपको इंक्रीज होता हुआ दिखाई देगा, पर एक्चुअल में कोई डेवलपमेंट होगा ही नहीं जमीन पर, समझ गए? चलिए अब इस बात को छोटे से एग्जांपल से क्लियर करूंगा। Let me assume कि हमारी कंट्री में सिर्फ अनियंस बिकते हैं, ठीक है। अब दो साल ऐसे ही चलो एक 2010 और 2011 की बात कर लेते हैं।
ठीक है, अब 2010 में मान लीजिए there are 10 kgs of onions और एक केजी का प्राइस था इस टाइम पे, लेट अस से, मुझे नहीं पता प्याज की कीमत ऐसा, मतलब थोड़ा अंदाजा है, थर्टी रुपीज मान लेते हैं, थर्टी रुपीज पर केजी। ठीक है, 2011 में हम ये मान के चलते हैं कि 15 केजीज प्याज प्रोड्यूस हो रही है, मतलब इंक्रीज कर दिया, इंक्रीज हो गया, और उसके साथ साथ प्राइस में चेंज कितना हुआ है, forty rupees पर KG. Is this thing clear? चलिए, अब सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि नॉमिनल GDP क्या होता है। नॉमिनल GDP उसी साल की प्राइस पे निकलता है, तो यहाँ पे आप 10 इंटू उस साल की प्राइस 30 है, तो 10 इंटू 30 का तो कितना आ जाएगा, 300 रुपीज। ये नॉमिनल GDP है। ठीक है, अगले साल, ठीक है, अगले साल 2011 की बात करते हैं, हमें 2011 का नॉमिनल GDP निकालना है तो हमें 2011 की प्राइस ही यूज करनी पड़ेगी, तो 15 इंटू 40 कर दो, 15 इंटू 4 कितना होता है, 660, तो जीरो भी है यहाँ पर। बेसिकली आप 15 इंटू 4 कर दो तो कितना हो जाएगा, 600 रुपीज। अब ये दोनों वैल्यूज कौन सी है, रियल GDP या नॉमिनल GDP? नॉमिनल। क्या आपके देश का GDP डबल हो गया है क्या? नहीं हुआ है, प्राइस चेंज भी तो हुआ है, प्राइस चेंज ग्रोथ को नहीं दिखाता। ठीक है, अब ध्यान दीजिए, अब अगर मुझे, मैं 2010 को ना बेस ईयर मान के चल लेता हूँ कि 2010 की प्राइसेस मैं अक्रॉस आने वाले सारे सालों में यूज कर सकता हूँ। अब निकालते हैं रियल GDP. अभी 2011 का आपने निकाला, ये क्या निकाला आपने, 2011 का नॉमिनल GDP. अब 2010 को बेस ईयर मान के मैं 2011 का रियल GDP निकालूँगा। रियल GDP निकालते वक्त रियल GDP कौन से ईयर का, 2011, जिसमें बेस ईयर क्या माना है आपने, 2010। इस चीज को निकालते वक्त आप 15 केजीज तो लोगे, पर प्राइस उस साल की लोगे या बेस ईयर की लोगे? बेस ईयर की लोगे, ताकि एक कांस्टेंट स्टैंडर्ड सेट कर सको, ताकि प्राइस के डिफरेंस के कारण GDP ग्रोथ से कंफ्यूज ना हुआ। तो 40 ले, 30 ले, 30 लीजिए। What is 15 into 30? 450 rupees. This is the real GDP. तो आप किसे कंपेयर करोगे, 300 को 450 के साथ या 600 के साथ? 450 के साथ। तब GDP ग्रोथ रेट आपकी आती है जो पेपर में पढ़ते रहते हो आप। अंतर समझ गए? प्रोडक्शन का चेंज लो पर प्राइस को कांस्टेंट मानो, तभी तो प्रोडक्शन की ग्रोथ दिख पाएगी आपको, वरना आप दोनों को मिक्स कर दोगे। समझ गए? ये कॉन्सेप्ट होता है, डिफरेंस होता है नॉमिनल GDP में और रियल GDP में। समझ गए? अब रियल GDP प्राइस के चेंज पे ध्यान नहीं देता, पर नॉमिनल GDP देता है, वो करंट ईयर की प्राइस लेता है। ठीक है, अब एक बात बताइए, अगर मैंने नॉमिनल GDP और रियल GDP का रेशियो ले लिया तो मुझे क्या मिलेगा? क्योंकि नॉमिनल और रियल GDP में देखा आपने, दोनों जीडीपी, ये था नॉमिनल GDP इधर ये वाला, ये था रियल GDP, दोनों में 2011 के लिए मैंने प्याज को 15 केजी ही लिया है, पर नॉमिनल वाले में मैंने उस साल का प्राइस लिया और रियल वाले में पिछले साल वाला, मतलब जो बेस ईयर का प्राइस था। तो नॉमिनल और रियल GDP में प्रोडक्शन का अंतर नहीं होता, प्राइस का अंतर होता है। प्रोडक्शन तो सेम लिया, दोनों में 15 लिया आपने, नॉमिनल वाले में उसी साल का प्राइस लिया और बेस वाले में, और सॉरी रियल वाले में बेस प्राइस लिया, ठीक है। इसलिए अगर आप दोनों को डिवाइड करोगे तो जो फैक्टर आएगा पता है वो क्या इंडिकेट करेगा कि प्राइस डिफरेंस क्या आया है, ठीक है, क्योंकि रियल वाला प्राइस के डिफरेंस को लेता है, नॉमिनल वाला, सॉरी नॉमिनल वाला प्राइस के डिफरेंस को लेता है, वो करंट ईयर की प्राइस लेगा, और रियल वाले में प्राइस डिफरेंस की आप बात ही नहीं करते, आप हर बार बेस ईयर पे जाते हो। तो अगर डिवाइड कर दिया तो जो फैक्टर मिलेगा वो क्या इंडिकेट करेगा कि कितना प्राइस चेंज हुआ है, ठीक है। So the ratio of nominal GDP जो उस साल की एक्चुअल प्राइस पे होता है टू रियल GDP जो बेस प्राइस पे होता है, it will give us an idea of how the prices have moved from the base year to the current year. क्योंकि ये जो प्राइस चेंज है वो नॉमिनल GDP तो लेगा पर रियल GDP नहीं लेगा, इसलिए डिवाइड करने पर जो फैक्टर आएगा वो प्राइस का चेंज इंडिकेट करेगा, और इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, GDP deflator. So GDP deflator is the ratio of nominal GDP upon real GDP, nominal GDP upon real GDP. मान लो ये 1.5 आ गया, मतलब समझे आप लोग प्राइस में चेंज कितना है, 50% का चेंज है। परसेंटेज याद है आपको, 1.5 मतलब 50% का चेंज है, समझ गए। तो ये प्राइस चेंज इंडिकेट करता है कौन, GDP डिफ्लेटर। आप इस फैक्टर को 100 से मल्टीप्लाई करके इसको परसेंटेज फॉर्म में भी निकाल सकते हैं, मतलब आप 1.5 को आराम से क्या बोल सकते हो, 150%, तो इंटू 100 आप चाहो तो कर सकते हो। अब देखिए, अब एक आखिरी और लास्ट कॉन्सेप्ट हम लोग आ रहे हैं, वो सुन लीजिए। प्राइस का चेंज इन्फ्लेशन कहलाता है और GDP डिफ्लेटर एक तरीका है प्राइस के चेंज को निकालने का। पर प्राइस को चेंज को इंडिकेट करने के लिए कुछ फैक्टर्स तो और भी होते हैं ना economics में, उनकी बात भी करनी पड़ेगी। So there are two other ways to calculate price change in economy. वो कौन से होते हैं? कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स और होलसेलर प्राइस इंडेक्स या होलसेल प्राइस इंडेक्स, उनकी बात करनी पड़ेगी क्योंकि वो भी प्राइस चेंज ही दिखाते हैं। इनमें फर्क क्या होता है फिर उसकी बात करेंगे अभी, ठीक है, वेरी इंपॉर्टेंट, बस एक दो स्लाइड्स हैं, देख लीजिए ध्यान से। चलिए, सो सीपीआई मतलब कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स और होलसेल प्राइस इंडेक्स, इसकी बात करते हैं, ठीक है। What is consumer price index? ये दोनों चीजें प्राइस चेंज ही दिखाते हैं, पर कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स जो होता है वो एक इंडेक्स है of a given basket of commodities which are bought by the representative consumer. तो जितने भी बहुत सारे सेक्टर्स हैं उनमें से परसेंटेज वाइज आप एक बास्केट बनाते हो। फॉर एग्जाम्पल फूड का इतना, फ्यूल का इतना, पावर का इतना, इलेक्ट्रिसिटी का इतना, इन सब का परसेंटेज पूरा लेके आप एक पूरा बास्केट बनाते हैं, बास्केट ऑफ कमोडिटीज। उनकी कौन सी प्राइस लेते हो आप? उनकी वो प्राइस जो कंज्यूमर रिटेलर को दुकान में देता है, ठीक है। तो ये इसमें हम इस बास्केट में जो आइटम्स है, कमोडिटीज हैं, उनकी वो प्राइस लेते हैं जो कंज्यूमर देता है, ठीक है। पर ये तो कंज्यूमर प्राइस हो गई जिसको सेलिंग प्राइस बोलते हैं, पर एक होलसेल प्राइस भी तो होती है, जो आप कहते हैं ना थोक बाजार जो होता है, जो होलसेल में बल्क में चीजें बिकती हैं, होलसेल प्राइस पे भी कैलकुलेशंस हो सकते हैं, तब ये कहलाता है डब्ल्यूपीआई, होलसेल प्राइस इंडेक्स। ये वो इंडेक्स है of a given basket of commodities based on bulk और होलसेल प्राइसेस। तो दोनों में बास्केट्स होती हैं जिसमें परसेंटेज डिस्ट्रीब्यूशन है वेरियस सेक्टर्स का। पर सीपीआई में आप लेते हैं कंज्यूमर प्राइस और होलसेल वाले में लेते हैं होलसेल प्राइस। आप जानते हैं होलसेल प्राइस में जब कुछ मार्जिन जुड़ता है तब बनता है कंज्यूमर प्राइस, इससे दोनों में फर्क होता है। समझ गए? आपको आलू मेन मंडी में बीस रुपए किलो मिल गया, पर आपके घर के पास वाले दुकानदार उसे थर्टी का बेच सकता है, बिकॉज वो होलसेल प्राइस है पर ये कंज्यूमर प्राइस है। यही फर्क होता है डब्ल्यूपीआई और सीपीआई में। और कैलकुलेशन बिल्कुल सेम होता है। कैसे होता है इधर देख लो आप, ये देखा था आपने, सीपीआई डब्ल्यूपीआई दोनों में ही एक बेस ईयर होगा जिसकी आप प्राइस मानोगे, फिर आप उस साल की प्राइस मानोगे, तो आपको एक मिलेगा नॉमिनल वैल्यू, ये एक नॉमिनल वैल्यू मिलेगी, एक रियल वैल्यू मिलेगी। इनको डिवाइड करने पर आपको सीपीआई मिल जाएगा, जैसे आपने यहां पे डिफ्लेटर निकाला था, ऐसे तो निकाला था ना कि आप एक वैल्यू रियल वाली लोगे बेस ईयर वाली, एक नॉमिनल लोगे करंट ईयर की, उनको डिवाइड करने पर डिफ्लेटर मिलता है आपको। बिल्कुल उसी तरह से एक बेस ईयर वाले कॉन्सेप्ट पर और करंट वैल्यूज निकाल के ही आप सीपीआई और डब्ल्यूपीआई निकालते हैं। समझ गए? ठीक है। पर अब सवाल ये उठता है कि जब वही काम हम यहां भी कर रहे हैं GDP डिफ्लेटर और वही काम हम सीपीआई डब्ल्यूपीआई में कर रहे हैं, तो फिर दोनों में फर्क क्या है? This difference is very very important जो मैं बताता हूं आपको। उससे पहले एक बात सुन लीजिए, हमारी कंट्री में ऑफिशियली जो इन्फ्लेशन कैलकुलेट होता है वो किसके टर्म में होता है? GDP डिफ्लेटर, डब्ल्यूपीआई या CPI? CPI. Consumer price value सारी आती है, पर ऑफिशियल इन्फ्लेशन किसको मानते हैं? कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स को। और इसे कंट्रोल में रखना किसकी जिम्मेदारी है? मॉनेटरी पॉलिसी कमिटी, एमपीसी, जिसको आरबीआई गवर्नर हेड करते हैं, मॉनेटरी पॉलिसी कमिटी। इसको ये लीगल जिम्मेदारी दी गई है कि हमारे कंट्री का इन्फ्लेशन 4% रहना चाहिए और प्लस माइनस टू परसेंट का ब्रैकेट दिया गया है। किसका ब्रैकेट?
सीपीआई या डब्ल्यूपीआई? सीपीआई का मतलब कि हमारा इन्फ्लेशन 2% से 6% तक हो सकता है। ना तो 6 के ऊपर जाना चाहिए, ना 2 से नीचे जाना चाहिए। This is the most optimum level जो एमपीसी को पूरा करना पड़ता है, monetary policy committee which is headed by the RBI governor. ठीक है, ये वैल्यूज किसकी हैं? ये सारी वैल्यूज सीपीआई की। समझ गए? चलिए अब आगे आते हैं कि ये सीपीआई, डब्ल्यूपीआई और GDP डिफ्लेटर में फर्क क्या है। जबकि कैलकुलेशन प्रोसेस ऑलमोस्ट सिमिलर है, फर्क बहुत सिंपल है, तीन फर्क है, तीन डिफरेंसेस, वो देखिए ध्यान से। इसके बाद बस एक आखिरी स्लाइड और है, देन वी आर डन। ठीक है, चलो फर्क देख लो। पहली चीज, सीपीआई डब्ल्यूपीआई में एक बास्केट होता है। It does not include all the goods produced in the country. कुछ ऐसे गुड्स जिनको कंज्यूमर यूज ही नहीं कर रहा, वो सीपीआई डब्ल्यूपीआई में नहीं आएँगे। पर GDP वाले में GDP निकालते वक्त सारी चीजें आती है ना देश की, तो GDP डिफ्लेटर में it includes all the goods. तो समझ गए आप, सीपीआई और डब्ल्यूपीआई कैलकुलेशंस में सारे गुड्स इंक्लूड नहीं होते, पर GDP डिफ्लेटर बिकॉज वो GDP से ही निकल के आ रहा है, उसमें सारे गुड्स इंक्लूड होते हैं। फर्स्ट डिफरेंस, यहां बास्केट होती है, यहां पे सारे प्रोडक्ट्स होते हैं। दूसरा डिफरेंस देखिए, CPI include the goods which are purchased by representative consumer, इसीलिए इसमें इंपोर्टेड गुड्स भी होते हैं। ठीक है, पर GDP डिफ्लेटर में इंपोर्टेड गुड्स नहीं, ये, ये पॉइंट यहां पे आएगा, ध्यान रखिएगा, तो सेम पॉइंट हम बोल रहे हैं। ठीक, तो CPI because it is purchased by representative consumer, उसमें इंपोर्टेड गुड्स होते हैं। पर GDP डिफ्लेटर का मतलब आप जानते हैं भाई, GDP में क्या होता है, उसी देश की बाउंड्री, ज्योग्राफिकल कॉन्सेप्ट था, याद आया, उसी बाउंड्री में जो लोग काम कर रहे हैं उनका प्रोडक्शन की बात होती है, इसलिए इसमें इंपोर्टेड गुड्स की जगह नहीं होती। लास्ट पॉइंट, ठीक है, देखो सीपीआई और डब्ल्यूपीआई में जो प्राइस लेते हो आप, उसके लिए आप बास्केट पहले बना लेते हो कि फूड इतना परसेंटेज, फ्यूल इतना परसेंटेज, पावर इलेक्ट्रिसिटी इतना परसेंटेज, इसलिए इसमें सारे कमोडिटीज या आइटम्स का वेट कांस्टेंट रहता है। पर GDP डिफ्लेटर तो GDP से निकल के आता है, उसमें कोई वेट प्रिस्क्राइब तो पहले से होता नहीं है। GDP डिफ्लेटर में ये परसेंटेज या वेट जो होते हैं अलग-अलग चीजों के वेट्स, वो वेरी करते हैं depending on level of production, ये प्री डिसाइडेड नहीं होते। तो सीपीआई डब्ल्यूपीआई में सारे फैक्टर्स या सारे जो आपके कमोडिटीज है, आइटम्स है, उनका वेट या परसेंटेज प्री डिफाइंड है, पर GDP डिफ्लेटर में, डिफ्लेटर में ऐसा नहीं होता, उसमें वेरी करता है, it depends on the level of production. अंतर समझ गए? ये तीन डिफरेंसेस होते हैं। अब सीपीआई डब्ल्यूपीआई की बात तो मैंने कर ही दी थी, इन दोनों में और इसके तीन डिफरेंसेस मैंने क्लियर कर दिए। सिंपल डिफरेंसेस है ना, कॉन्सेप्चुअल बिल्कुल, अब भूलोगे तो नहीं आप।
Last slide for this class. GDP एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है जिससे हम कंट्री की ग्रोथ असेस करते हैं। आप बोलते नहीं हो क्या इतने परसेंट से ग्रो किया, आठ परसेंट, दस परसेंट, छह परसेंट, सात percent. So we are regularly using in economics GDP as a indicator of country's growth. पर कंट्री के एक्चुअल वेलफेयर में GDP को इंडिकेटर मानना सही है या नहीं? इंडिकेटर तो है, पर कुछ कमियाँ तो नहीं है इस इंडिकेटर में, कमियाँ हैं। देर आर सम फैक्टर्स जिस कारण से GDP को एक्चुअल वेलफेयर का इंडिकेटर नहीं मान सकते आप, क्योंकि और भी फैक्टर्स होते हैं। क्या है वो फैक्टर्स, ध्यान दीजिएगा। पहली चीज, डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ GDP. आपने GDP निकाल लिया, इतने करोड़ों, इतने मिलियन, इतने ट्रिलियन सब निकाल लिया, पर क्या वो समाज में इवनली डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है? कहीं किसी कंट्री में इनइक्वालिटी तो नहीं है, और वो हमारी कंट्री में है। हमारी कंट्री का GDP अच्छा हो सकता है पर इनइक्वालिटी बहुत है। बहुत कम परसेंटेज ऑफ पीपल के पास बहुत सारी इनकम परसेंटेज है। इस कारण से GDP, सिर्फ GDP फिगर अच्छा होने से कंट्री में ग्रोथ या वेलफेयर नहीं आता, वो बराबर बटना भी चाहिए। और अगर कंट्री में इनइक्वालिटीज हैं, इस इनइक्वालिटी को GDP इंडिकेट नहीं करता। अगर मेरे पास दस रुपए हैं, आपके पास हजार रुपए हैं, तो थाउजेंड प्लस टेन कितना हो गया, वन जीरो वन जीरो। इसको अपॉन टू कर दो, कितना हो गया, पाँच सौ पाँच। पर फैक्ट ये नहीं है, फैक्ट है कि मेरे पास दस रुपए, आपके पास हजार रुपए हैं। इनइक्वालिटी है जो GDP इंडिकेट नहीं करता, इसलिए वो कंप्लीट पैरामीटर नहीं है। एक फैक्टर और देख लीजिए, there are many non monetary exchanges. अब मेरी मदर ने सुबह मेरे लिए ब्रेकफास्ट बना लिया, कितना ग्रेट कंट्रीब्यूशन है, पर are we including that? No, because कई ऐसे एक्सचेंजेस या काम होते हैं, प्रोसेस होते हैं जो मॉनिटरी नहीं होते। अगर कोई रेस्टोरेंट में खाना बना रहा है तो GDP में उसे गिन लिया जाएगा, पर जो घर पे खाना बना रहे हैं इस कंट्रीब्यूशन को गिना ही नहीं जाता। हमारी मदर्स कितना काम करती, क्या हम उन्हें गिनते हैं इकोनॉमिकली? नहीं, गिनना चाहिए वैसे, पर नहीं गिनते। इसलिए GDP is not the most accurate indicator. एक चीज और, अभी भी एक सिस्टम होता है गाँव में जिसको हम बार्टर सिस्टम बोलते हैं। बार्टर मतलब एक्सचेंज ऑफ गुड, वहाँ मनी नहीं होता। मैं आपको एक किलो चावल दूँगा, आप मुझे एक किलो टमाटर दे दो, क्योंकि आपका टमाटर का खेत है, मेरा चावल मैंने ग्रो किया है। इसे बार्टर सिस्टम बोलते हैं, इसमें मनी नहीं होता। अभी भी कुछ जगह बार्टर सिस्टम चलता है लाइफ में, इस कारण से GDP कैलकुलेशन में बार्टर सिस्टम इंक्लूड नहीं हो पाता, इसीलिए भी GDP प्रॉपर इंडिकेटर नहीं है। एंड लास्ट चीज, एक्सटर्नैलिटीज। एक्सटर्नैलिटी मतलब जब भी कोई हम प्रोडक्शन वाला या कोई भी काम करते हैं, उसके कुछ एक्सटर्नल इफेक्ट्स होते हैं जिनकी ना तो हम पे पेनल्टी लग रहे हैं, ना तो हमको पे करा जा रहा है। तो एक्सटर्नैलिटीज मतलब हमें कोई मेन काम करना था, ठीक है, उसका बहुत सारा बाहरी असर होता है, एक्सटर्नल इफेक्ट, जिसके लिए ना तो पेनल्टी लग रही है ना हमको पे करना पड़ रहा है। ऐसे एक्सटर्नैलिटीज GDP इंक्लूड नहीं करता। एग्जांपल देखिएगा, ये एक्सटर्नैलिटीज पॉजिटिव भी हो सकती है, नेगेटिव भी हो सकती है। मान लो मुझे डांसर बनने का मन है और हर दो घंटे मैं अपने घर में, अपने कमरे में म्यूजिक फास्ट चला के डांस सीखता हूं, तो मैं डांस सीख गया, पर मेरे इस म्यूजिक फास्ट चलाने से पड़ोस में कोई बच्चा अगर नहीं पढ़ पा रहा है तो it is a negative externality. उसी तरह से मान लो एक रिफाइनरी है, एक रिफाइनरी बहुत सारा क्रूड ऑयल यूज करके पेट्रोल बना रही है, डीजल बना रही है। अब उस रिफाइनरी का आप कंट्रीब्यूशन GDP में गिनोगे, कैसे गिनोगे? जितनी भी रिफाइनरी फाइनल प्रोडक्ट बना रही है उससे आप क्रूड प्राइस माइनस कर देना, क्योंकि आपको सिर्फ वैल्यू ऐड से GDP निकालते हो, याद है ना, द वैल्यू एडिशन पार्ट। तो आपने जितनी भी फाइनल प्रोडक्ट थे उनकी प्राइस से इनपुट माइनस कर दिया, तो आपने रिफाइनरी का कंट्रीब्यूशन GDP में ले लिया। पर एक प्रॉब्लम है, कई बार कुछ लीकेज होते हैं, कुछ वेस्ट प्रोडक्ट्स होते हैं जिससे पड़ोस में पानी खराब हो सकता है। कई बार इंडस्ट्रियल वेस्ट से रिवर वाटर खराब होता है, ड्रिंक, ड्रिंक मतलब वो पानी पीने का लायक नहीं रहता, it is not pure enough to drink. तो ये भी तो उन इंडस्ट्री जिसका कंट्रीब्यूशन आप GDP में ले चुके हो उनका नेगेटिव इफेक्ट है, ठीक। तो क्या इन चीजों का असर हम नहीं देखेंगे? नहीं, GDP नहीं देख पाता। तो GDP रिफाइनरी का प्रोडक्शन तो इंक्लूड कर लेगा, पर उस प्रोडक्शन से हमारा पानी कैसे खराब हुआ, हमारी हवा कैसे खराब हुई, इसका असर वो नहीं देखता। और इसी वजह से GDP को हम एब्सोल्यूट इंडिकेटर नहीं मान सकते। कुछ देश हैं, फॉर एग्जांपल जीएनएच सुना है आपने, ग्रॉस नेशनल मतलब हैप्पीनेस इंडेक्स बना रहे हैं आजकल countries, happiness index. For example हम भूटान को हैप्पीएस्ट कंट्री बोलते हैं, वो अपना इंडेक्स GDP से नहीं निकालते, हैप्पीनेस से निकालते हैं, जिसमें उसे प्रोडक्शन की बातें नहीं करेंगे, वैल्यू एड की बात नहीं करेंगे। उनके लिए खुशी भी जरूरी है कि समाज में लोग हैप्पी कितना है। तो इसलिए अलग-अलग कंट्रीज कोशिश करती हैं कि अलग-अलग इंडिकेटर्स निकाले जाएं, क्योंकि सिर्फ GDP सब कुछ नहीं होता, ठीक है, बहुत सारे फैक्टर्स और भी होते हैं। पर जैसे कि आप जानते हैं फिलहाल तो GDP is the only common scale जिससे हम कंट्रीज को कंपेयर कर सकते हैं, ठीक है। तो बस ये सब बातें थी फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स सारे टर्म्स हम कवर कर चुके हैं, GDP से शुरू किया था और आखिरी में हमने GDP पे खत्म किया, बीच में GNP, NNP, market price, factor cost, inflation, CPI, WPI, GDP deflator, सारी बात करी, सारे डेफिनेशन, सारे कॉन्सेप्ट, सारे डिफरेंसेस, सारी क्लैरिटी मैं आपको दे चुका हूं। अब आप न्यूज़पेपर में जब भी इनको पढ़ेंगे आपको कभी डाउट नहीं होगा। सो आई थिंक अब कॉन्सेप्ट बैठ गया, अब कभी डाउट आपको नहीं होगा। तो अब आराम से न्यूज़पेपर में economics वाला पार्ट पढ़िए, फैक्ट्स को जोड़िए। अब क्योंकि आपका बेसिक्स फाउंडेशन क्लियर हो गया, you will feel more confident in economics, ठीक है। अगर कंटेंट पसंद आया तो वीडियो लाइक जरूर कर दीजिएगा, अपने कमेंट्स, अपने फीडबैक जरूर लिखिएगा कमेंट सेक्शन में, आपके कमेंट का मुझे इंतजार रहता है, पॉजिटिव नेगेटिव जो भी हो, all the feedbacks are welcome. And अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब बटन दबा दीजिए, अगर सब्सक्राइब कर ले तो उसके बगल में जो बेल का निशान है उसको दबा दीजिए, ताकि वीडियो जब भी रिलीज करता हूं मैं आपको एकदम से नोटिफिकेशन मिल जाए। वीडियो देखने के लिए thank you, have a nice day.